डियर फ्रेंड्स, अक्सर हम अपने दैनिक जीवन में इस प्रकार के सेंटेंसेस का यूज करते हैं, जैसे कि हम कहते हैं, कोई कुछ भी कहे मैं आपसे ही शादी करूंगी, कोई कुछ भी कहे उस पर भरोसा मत करना, कोई कुछ भी कहे मैं उसकी सहायता जरूर करूंगा, कोई कुछ भी कहे मैं वहां जाऊंगा। जैसा आप देख रहे हैं, इन सभी सेंटेंसेस में एक चीज कॉमन है, वह है कोई कुछ भी कहे या फिर चाहे कोई कुछ भी कहे। इसे हम इस प्रकार भी कह सकते हैं। इसे हम इंग्लिश में इस प्रकार कहते हैं जैसे कि no matter what anyone says, no matter what anyone says. चलिए इस प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने एवं लिखने का structure देख लेते हैं। Structure में सबसे पहले आपको लिखना है no matter what anyone says. इसके बाद कामा का यूज करना है जब आप सेंटेंसेस लिख रहे होंगे। अदरवाइज speaking में आपको बिना कामा बोले सेंटेंसेस बोल देना है। सेंटेंस आपका किसी भी टेंस में हो सकता है। अब चलिए इसे और भी बेहतर ढंग से समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। हमारा पहला एग्जाम्पल है, कोई कुछ भी कहे उस पर भरोसा मत करना, या फिर चाहे कोई कुछ भी कहे उस पर भरोसा मत करना। No matter what anyone says don't trust him. No matter what anyone says don't trust him. Next sentence is, कोई कुछ भी कहे हम अभी भी दोस्त हैं। No matter what anyone says we are still friends. No matter what anyone says we are still friends. कोई कुछ भी कहे मैं तुम्ही से शादी करूंगी। No matter what anyone says I will marry you. No matter what anyone says I will marry you. Next sentence is, कोई कुछ भी कहे मैं वहां जाऊंगा। No matter what anyone says I will go there. No matter what anyone says I will go there. Next sentence is, कोई कुछ भी कहे मैं उसी से बात करूंगा। No matter what anyone says I will talk to her. No matter what anyone says I will talk to her. कोई कुछ भी कहे मैं अपना फैसला नहीं बदलूंगा। No matter what anyone says I will not change my decision. No matter what anyone says I will not change my decision. Dear friends, एक सेंटेंस आप सभी के लिए, कोई कुछ भी कहे वह वहां जाएगा। इसे आपको ट्रांसलेट करना है और कमेंट करना है। If you make any mistake then I correct it. Thanks for watching, keep learning.